देश में कोरोना ने एक भार फर्ज से रफ़तार पकड़ ली है कोरोना के तेजी से बढ़ रही रफ़तार को लिए कार सिस्टम अलर्ट है सिविल सर्जन डॉक्टर साबजी थापा ने नुह में बताया कि नुह में 11 एप्रिल को एक कोरोना पॉजिटिव केस आया जो नलर मेडिकल कॉलेज में भरती है उन्होंने कहा कि जिलावे कोविट कोरे का प्रकरिया चल रही है आक्सीजन की पूरे तैयारी है सिलेंडर या गैस ब्रांट पूरी तरह से तैयार है आक्सीजन की कमी मरीसों को नहीं आएगी कि जिलानो में आज 11 प्रेल पर सर्फ एक केस आया है जो की मेडिक और लड़ में है मेडिक और लड़ के दुझे जो डिश्टिक के प्रत्यारें चल रही है पूरीड के लिए हमने पूरी तरह से एक भुख्टिल किया है दाकि उस्टिक कोई पेशिंट लाता है दो तरहां है और जो अपरें चल रहे हैं सब्सक्राइब के लिए औक्सीजन सिलिंडर्स या ऑक्सीजन के वाइड़ गैस प्राइंट लगे हुए हैं वो सारी तरह हमारे बिल्कुल प्रेणी हैं बिल्कुल तियार हैं ओक्सिन कहीं कमी नहीं है काम के जो हमारे पास एक्विपेंट से चीजे चाहिए वो सारी हमने तैर कर ली हैं ताकि कभी भी यदि कोई केस निगलता है या किस जा आश्रू होते हैं उसके लिए हम उनको अच् जाश्र्ट प्रेणी नहीं हैं तो नहीं हैं उसके लिए